नमस्कार, मैं समर्थ। कैसे हैं आप लोग? होप अच्छे होंगे। वेल uh, well, मेरे पास एक प्रॉब्लम आई है uh, कि जब हम इस Covid 19 के पीरियड में हम बाहर जाते हैं, हम मास्क लगा के जाते हैं, तो जब हम मास्क लगाते हैं और जब हम ग्लासेस पहनते हैं तो उस टाइम पे हमारे फॉगिंग की प्रॉब्लम आ जाती है, जिसकी वजह से हमें विजिबिलिटी नहीं होती, जिसकी वजह से हम बाइक वाइक चलाने में बड़ा दिक्कत होती है। तो इस चीज़ का क्या सॉल्यूशन है? क्योंकि ये हमें अपना आई को भी बचा के रखना है, हमारी नोज़ और माउथ को बचा के रखना है इस वायरस से। तो इस, इस इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? बेसिकली लोग सर्जिकल मास्क यूज़ करते हैं और के एन नाइन्टी फाइव या एन नाइन्टी फाइव रेस्पिरेटर भी यूज़ करते हैं। वेल uh, जो आपको पता है कि अगर रेस्पिरेटर आप यूज़ करेंगे तो रेस्पिरेटर यूज़ करने में बहुत सेफ्टी है, जबकि अगर आप मास्क यूज़ करेंगे तो मास्क यूज़ करने में सिर्फ और सिर्फ आपका ये बेनिफिट रहता है कि आपके पास ये चांसेस रहता है कि आपका हाथ मुंह में ना जाएगा और ना नाक में जाएगा। तो एक मास्क से एक सेफ्टी रहेगा, एक बैरियर बन गया है। और दूसरी चीज़ रहती है, अगर आपको पता है कि आप Covid 19 के जो एनवायरनमेंट है वहाँ आप जा रहे हैं या वहाँ वायरस के चांसेस हैं या वहाँ Covid 19 का पेशेंट मिल सकता है, तो वहाँ आप रेस्पिरेटर ज़रूर पहन के जाएँ, एन नाइन्टी फाइव या के एन नाइन्टी फाइव या जो भी अच्छा पॉसिबल आपको मिल जाए अच्छा रेस्पिरेटर, क्योंकि respirator is the best device for this Covid nineteen. अच्छा, इस चीज़ को हम सही करते हैं, इस चीज़ पे डिस्कस करते हैं हम लोग कि अब इसको अगर ये मास्क पहनते हैं और हमें गॉगल्स भी पहनते हैं, सपोज अगर मैंने गॉगल्स पहना और मास्क पहनूंगा तो मास्क पहनने पे क्या होता है, फॉगिंग जनरेट हो जाती है, जिसकी वजह से विजिबिलिटी नहीं होती है। तो इसको हम कैसे सही कर सकते हैं, इस चीज़ के लिए हम एक, एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, छोटा सा एक्सपेरिमेंट है, इसमें हम लोग कैसे इस चीज़ को हम रेक्टिफाई कर सकते हैं। सपोज मेरे पास ये आई सेफ्टी वियर है, इसको मैं पहनता हूँ। अगर मैंने इसको पहना और सपोज मेरे पास ये के एन नाइन्टी फाइव मास्क है, सपोज ये मेरे पास के एन नाइन्टी फाइव मास्क है और ये मैं पहनता हूँ, <clears throat> now you can see कि इसमें फॉगिंग जनरेट होने लगी, मुझे जो चीज़ें हैं धुंधली दिखने लगी हैं, मुझे क्लियर नहीं दिख रही हैं। तो इस चीज़ की, ये देखिए आप, इसमें फॉगिंग जनरेट हो गई है। तो इस चीज़ के लिए हम क्या कर सकते हैं, कौन से ट्रिक लगा सकते हैं? तो एक चीज़ है, अगर आपके पास टिश्यू पेपर है तो आप टिश्यू पेपर को फोल्ड करके आप यहाँ पे लगा सकते हैं, टिश्यू पेपर को फोल्ड करके, ताकि यहाँ से जो है पास ना हो पाए एयर, हमारे आई की तरफ ना जा पाए। तो एक, एक रेमेडी ये है। दूसरी रेमेडी, मुझे सबसे अच्छी रेमेडी ये लगती है कि ये है पेपर टेप। <clears throat> तो इस पेपर टेप का यूज़ अच्छा कर सकते हैं हम इसमें, ये किसी भी मेडिकल शॉप में मिल जाता है इजीली। तो देखते हैं इसको कैसे लगाते हैं अगर आपको इस, इस चीज़ से बचना है तो। <clears throat> ये मैंने लगाया, मैंने पेपर टेप लगा रखा है।
आराम से इसको सेफली आप लगा देंगे, इसको चिपका देंगे ताकि जो हवा है वो सिर्फ यहाँ से पास हो पाए, वो यहाँ से पास ना हो पाए। और अब मैं गॉगल्स पहनूंगा तो मुझे एकदम क्लियर दिख रहा है, मेरे सामने अब कोई फॉगिंग की प्रॉब्लम नहीं है, <clears throat> मुझे सब चीज़ क्लियर दिख रहा है। <clears throat> तो होप तो होप आप इस रेमेडी से अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। Thank you.